मैंने पिच्छी मांगी नहीं थी, परंतु उन्होंने कहा मुझे तुम्हें पिच्छी का देने का भाव हुआ है। अपनी शंका गुरुवर से रखी कि धर्म क्या है, तो बोले ड्यूटी, कि कर्तव्य का पालन। जो जिस कार्य को कर रहा है वह उस कार्य को पूरी ईमानदारी निष्ठा से करे, यह धर्म है। आचार्य श्री विद्यासागर महाराज युग दृष्टा हैं, वो राष्ट्रहित चिंतक भी हैं। सभी समाज के लिए उसी तरह से परम आराध्य और पूज्य हैं जिस तरह से जैनों के हैं। उनका चिंतन सिर्फ जैन समाज की उन्नति या उनके उत्कर्ष के लिए नहीं होता, उनका चिंतन हमेशा राष्ट्र की उन्नति की तरफ भी होता है।
जय जनेन्द्र। पुण्योदय विद्यासंघ से मैं अभिजीत गोयल आज फिर एक बार आपके पास एक विशेष हस्ती के साथ पुण्योदय साक्षात्कार में। आज बात एक ऐसी शख्सियत की जो आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज के संग में पुखराज के रूप में जाना जाता है, जिसे हम कहते हैं कि जब आपके नगीनों की गिनती की जाती है तो ये सबसे ऊपर सिरमौर बनकर हमारे सामने आते हैं। लेकिन इनकी जानकारी आज तक केवल उन लोगों को है जो इन्हें बहुत व्यक्तिगत रूप से या इन्हें केवल आचार्य श्री के माध्यम से जानते हैं। लेकिन ये वाकई में वह व्यक्तित्व के धनी हैं जो निरंतर कहीं ना कहीं शासन प्रशासनिक सेवाओं में और समाज के लिए, राष्ट्र के लिए आचार्य श्री के दिए हुए कार्यों पर निरंतर अपनी सेवाएं देते रहते हैं। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर सत्येंद्र कुमार जैन साहब की। मैं स्वागत करता हूँ डॉक्टर सत्येंद्र कुमार जैन साहब का, जो आज हमारे बीच उपस्थित हैं। बहुत ही गर्व की अनुभूति आज पुण्योदय विद्यासंघ परिवार को, जो एक ऐसी शख्सियत आज हमारे साथ है। मैं डॉक्टर साहब के बारे में कुछ बोलूं उसके पहले मैं आपके समक्ष उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपके सभी लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूं। डॉक्टर सत्येंद्र कुमार जैन, जिनका जन्म 3 जनवरी 1968 को स्वर्गीय श्री बाबूलाल जी जैन, श्रीमती कमला देवी जैन के परिवार में हुआ। ये वक्त की अनहोनी कहें कि एक वर्ष की अल्पायु में आपके सिर से पिताजी का साया उठ गया, लेकिन माताजी श्रीमती कमला देवी जैन ने एक शिक्षिका होते हुए ऐसे संस्कार और ऐसी बातों से इनके मन को गढ़ा, इनको तैयार किया कि यह शख्सियत आज एक विरले शख्सियत के रूप में हमारे बीच उपस्थित है। उन्होंने सदैव इनको लौकिक और परालौकिक दोनों शिक्षाओं में साथ साथ प्रेरणा दी, साथ साथ पढ़ाया और उन सभी के परिणाम स्वरूप आपके बचपन से ही आपके भाव आचार्य श्री के प्रति सदैव समर्पित हो गए। जब मैं देखता हूं कि आपने लौकिक शिक्षा में कक्षा दस में ही ब्रह्मचर्य लेने का निर्णय लिया सन उन्नीस सौ बयासी में, उसके बाद जब आपने अपने शिक्षण के क्षेत्र में अपने आप को ढाला तो एक अभूतपूर्व तरीके से आपने अपने अंदर परिवर्तन किया कि कोई व्यक्ति जिसके मन में ये बात आ जाए कि मैं ब्रह्मचारी का जीवन जीना चाहता हूँ, लेकिन जब वह अपने शिक्षा के क्षेत्र में जाए, लौकिक शिक्षा के क्षेत्र में जाए, तो एमटेक की डिग्री व्यावहारिक भूविज्ञान में, पीएचडी भूजल विज्ञान और पर्यावरण भूविज्ञान में, एलएलबी की डिग्री, इसके बाद आयुर्वेद रत्न की डिग्री, साथ ही योग के रूप में द्विवर्षीय पाठ्यक्रम में सागर विश्वविद्यालय में द्वितीय स्थान प्राप्त करना, एमए जैन धर्म, तुलनात्मक धर्म और दर्शन में जैन विश्व भारती संस्थान लाडनू राजस्थान से अपनी डिग्री पूर्ण करना, ये आपके समर्पण भाव को दिखलाता है। ये दिखलाता है कि वाकई में आपके अंदर समर्पण भाव जन्म से है, कर्म से नहीं, कि आपने कहीं गए और आपने एक समर्पण भाव दिखाया और आप समर्पित होने का एक अलग सा नज़रिया लेकर चले आए। आपका निश्चित ही ये मनोभाव अंदर से आपको समर्पित भाव देता है। कई उच्च शैक्षणिक संस्थाओं में जब आपने शिक्षकीय और प्रशासनिक दायित्व का कुशलतापूर्वक निर्वहन किया, ऐसे में जब पूज्य आचार्य श्री के आशीर्वाद से सन उन्नीस सौ तिरानवे में भारतवर्षीय प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान जबलपुर की स्थापना हुई, तब आपकी योग्यता को देखते हुए आचार्य श्री ने आपको कुशल प्रशासनिक अधिकारी तैयारी करने की जिम्मेदारी सौंपी, जो वाकई में एक बहुत बड़ा दायित्व था और उसका निर्वहन आपने निरंतर किया और उसका पारित-, पारितोषिक आप देख सकते हैं कि आज जैन समाज के कई छात्र छात्राएं बहुत बड़े-बड़े पदों पर उच्चासीन हैं और यह सब संभव हो सका आपके कुशल प्रशासनिक दायित्व के माध्यम से। आप 2017 में आपकी बड़ी बहन साधना दीदी की समाधि हुई, इसके बाद पुनः आपका एक बार मन दोबारा से हुआ कि मैं दीक्षा लूं, लेकिन जब उन्नीस सौ नवासी में आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लिया था, तब एक बार आचार्य श्री ने आपको मना किया था कि आप दीक्षा नहीं लेंगे, बल्कि आपने जो ज्ञान अर्जित किया है, जो आपकी प्रशासनिक क्षमताएं हैं, उसके माध्यम से आप समाज को, देश को नई प्रतिभाएं देंगे और नई प्रतिभाओं के साथ में जो वास्तव में आज धरातल पर समाज को आवश्यकताएं हैं, यानी जो सामाजिक आवश्यकताएं हैं, जल की आवश्यकता है या अन्य आवश्यकताएं, उनकी पूर्ति के लिए आपको यहाँ छोड़ा गया।
अब बात करते हैं कि जब आपने एमटेक की डिग्री हासिल की तो ऐसी कई और विशेषताएं होंगी जिनके माध्यम से आप निरंतर जुड़े रहे हैं। आप जीआईएस और जीपीएस यानी जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम और जियोग्राफिकल पोजीशनिंग सिस्टम और रिमोट सेंसिंग में महारत हासिल रखते हैं, जो जल विज्ञानी के लिए होना बहुत ही आवश्यक है। नीति आयोग भारत सरकार द्वारा देश में दो सौ छप्पन जिलों में सूखाग्रस्त दो सौ छप्पन जिलों में से सौ जिलों को जल पर्याप्त जिले बनाने के लिए भारतीय जैन संगठन पूना के माध्यम से आपको मध्य प्रदेश पूर्व के तीन जिलों दमोह, गुना और सिंगरौली हेतु विषय विशेषज्ञ के रूप में अनुशंसित किया गया है। इसके साथ ही साथ मध्य प्रदेश विधिक सेवा प्राधिकरण भोपाल द्वारा कोरोना महामारी में आपने कम्युनिटी मीडिएटर व डायल हंड्रेड के लिए वन स्टॉप सेंटर, सेंटर का काउंसलर बनना, इसके बाद आपके द्वारा पूरे भारतवर्ष में आपके द्वारा किए गए मीडिएशन पर आपकी अनुशंसा होना, साथ ही साथ विश्वविद्यालय अनुदान आयोग नई दिल्ली द्वारा महाराष्ट्र और गोवा की सेट 2021 के लिए मुंबई सेंटर के लिए ऑब्जर्वर नियुक्त किया गया। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग नई दिल्ली द्वारा 2021 से 2026 तक पाँच साल के लिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य के ऑटोनोमस इंजीनियरिंग कॉलेज में कॉलेज की गवर्निंग बॉडी में आपको मेंबर नियुक्त किया गया है। आपने आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत उन्नीस सौ नवासी में लिया व प्रथम ब्रह्मचर्य व्रत कक्षा दस में उन्नीस सौ बयासी में लिया तथा परम पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री की पिछी उन्नीस सौ बानवे में आपको प्राप्त हुई। ये आपकी महती उपलब्धियां हैं जो हमें गौरवान्वित करती हैं कि वाकई में एक ऐसा व्यक्तित्व हमारे बीच में है जो अलग-अलग कार्य क्षेत्रों में अपनी उपलब्धियां हासिल करता चला आ रहा है और साथ ही साथ समाज को भी गौरवान्वित कर रहा है। यह सब यहीं नहीं रुकने वाला है। आप अपने धार्मिक जीवन में कितना जुड़े हुए हैं इस बात का अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं कि आपकी माताजी और आपकी बहन दोनों समाधिस्थ हुई, लेकिन आप जब उन्नीस सौ बानवे में जब बहुत अल्पायु में थे तब पूज्य आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ने स्वयं आपको बुलाकर अपनी पिछी दी। यह आपकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। आज बहुत गौरव के क्षण है जब पुण्योदय विद्यासंघ पुण्योदय साक्षात्कार में यहाँ आपको अपने बीच पाता है। मैं मुखातिब हो रहा हूँ डॉक्टर सत्येंद्र जैन साहब की ओर। मैं चाहता हूँ कि डॉक्टर सत्येंद्र जैन साहब आज के इस कार्यक्रम में अपनी स्वीकारोक्ति दें और कुछ छोटे-छोटे से मेरे सवालों का जवाब यहाँ मैं उनसे चाहूँगा जो वाकई में आज हम सबको और गौरवान्वित करेंगे।
मैं हार्दिक आभारी हूँ पुण्योदय विद्यासंघ का, जिन्होंने मुझे अपने विचार पुण्योदय विद्यासंघ के माध्यम से आप तक पहुँचाने के लिए अवसर दिया।
पुण्योदय विद्यासंघ सिर्फ आपसे सबसे पहले ये जानना चाहता है, चूंकि आप एक जल वैज्ञानिक हैं और भूवैज्ञानिक हैं और अभी आपको एक नया दायित्व मिला है भारतीय जैन संगठन के माध्यम से जल पर्याप्त जिले बनाने का, तो मैं चाहता हूं कि इस जल पर्याप्त जिले के बारे में आप थोड़ी सी जानकारी हम सभी को यहाँ उपलब्ध करवाएं, ताकि कैसे समाजजन इससे और जुड़ें और किस तरीके से इस कार्य को आगे हम संप्रेषित करें।
प्राचीन काल में जल संग्रहण करने की व्यवस्थाएं सुनियोजित रूप से संचालित होती थीं। तालाब, कुएं, बावड़ी आदि के में प्राकृतिक रूप से जल का संग्रहण होता था, परंतु आगे चल के उचित रखरखाव ना होने की वजह से इनमें संग्रहण पर्याप्त मात्रा में ना होने से भूमिगत जल का स्तर बढ़ने से रुक गया, क्योंकि इन तालाबों के भराव क्षेत्र में मिट्टी, पतली मिट्टी जिसको सिल्ट के रूप में कहा जाता है, उसके जमा हो जाने से जो परकोलेशन यानी कि जल का रिसाव भूमिगत स्तर जल जल के रूप में होना चाहिए वह नहीं हो पाता था। जैसा कि हमें देखने में आ रहा है, सुनने में आ रहा है कि भारत में अनेक किसान जल की अपर्याप्तता की वजह से आत्महत्या कर रहे थे। यह इसका कारण जब देखा गया तो महाराष्ट्र के किसानों के द्वारा जल की अपर्याप्तता और सूखा ग्रस्त जिले होने से आत्महत्या के जो कारण को खोजा गया तो देखा गया कि जो प्राकृतिक जल स्रोत तालाब आदि थे वह उनकी जल धारण करने की क्षमता खत्म हो गई थी। भारतीय जैन संगठना ने इस कार्य को स्वयं करने का प्रयास किया और बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट के जो तालाब थे उन तालाबों का गहरीकरण करके उसकी उससे निकलने वाली जो गाद थी, सिल्ट थी, वो किसानों को मुफ्त में अपने खेतों में फैलाने के लिए दिया। उसका परिणाम ये हुआ कि किसानों की जो पैदावार हुई, खेत खेतों की जो पैदावार हुई वो बहुत तेज़ी से बढ़ी और तालाबों में पर्याप्त मात्रा में जल एकत्रित होने से वहाँ वाटर लेवल बढ़ा। ट्यूबवेल्स और डगवेल्स में पर्याप्त मात्रा में जल हो जाने से वहाँ की जल की कमी दूर हुई। इस कार्य को देखते हुए भारत सरकार के नीति आयोग ने भारतीय जैन संगठना को यह कार्य सौंपा कि भारत के जो दो सौ छप्पन ज़िले सूखाग्रस्त या वाटर स्ट्रेस्ड एरिया घोषित हुए थे। उनमें से प्रारंभिक स्तर पर सौ ज़िलों को नामांकित किया गया, जिनको कि जल पर्याप्त क्षेत्र में, ज़िले में विकसित किया जाना है। इनको hundred mission hundred water sufficient districts के रूप में नामांकित किया। इनमें मध्य प्रदेश के दमोह, गुना और सिंगरौली, बड़वानी, खंडवा और विदिशा के ज़िलों में यह कार्य किया जाना है।
मैं आदरणीय डॉक्टर साहब आपसे एक बात जानना चाहता हूँ। जब मैं आपका प्रोफाइल पढ़ रहा था, जिसे लोग अपना जीवन व्रत कहते हैं, तो उस जीवन व्रत में मुझे पढ़ते हुए कुछ ऐसा लगा कि जो व्यक्ति इतना हायर स्टडीज़ में रहा है, जिसने एम टेक किया, एल एल बी की, दो पी एच डी कर ली, एम ए किया, दर्शन शास्त्र पे किया, योग रत्न, योग शिविर किए, आयुर्वेद रत्न की उपाधि ली, और धार्मिक जीवन में भी आप इतना ज़्यादा जुड़े हुए हैं, तो इसके पीछे कोई ना कोई घटना तो अवश्य रही होगी जिसकी वजह से आपका अचानक धर्म के प्रति जुड़ाव अचानक हुआ या बचपन से था। तो ये बात मैं समझता हूँ कि पुण्योदय विद्यासंघ के जितने भी हमारे दर्शक हैं वह ज़रूर जानना चाहेंगे कि ऐसी क्या घटना है कि एक व्यक्ति जो इतना हाईली एजुकेटेड है और आज भी डिवोटी है समाज के लिए और देश के कार्य के लिए, तो क्या ऐसी कोई घटना है जिसने आपको इस ओर मोड़ दिया?
निश्चित रूप से आपने जो कहा और आपका कहना बिल्कुल सही है कि मेरे जीवन के में धर्म के प्रति और गुरुवर के प्रति जो झुकाव हुआ है वह कोई ना कोई घटना से जुड़ा हुआ है। मुझे प्रथम दर्शन परम पूज्य गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज का कुंडलपुर में उन्नीस सौ छिहत्तर में जब उनका प्रथम आगमन हुआ था तब हुआ। मेरी ननिहाल कुंडलपुर के नज़दीक पटेरा गांव जो है वहाँ है। वहाँ सिंघई रूपचंद जी मेरे नाना जी थे। वो कुंडलपुर कमेटी में होने से मुझे उनके साथ पूज्य श्री के दर्शन करने का सौभाग्य मिला। जैसे ही उस समय मेरी उम्र तकरीबन आठ या नौ साल की रही होगी, मैंने जैसे ही आचार्य श्री का दर्शन किया मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैं इन्हें जानता हूँ। अब ये ऐसा क्यों लगा, मुझे कोई भास तो नहीं है, परंतु ऐसा लगने के बाद मुझे ऐसा लगने लगा कि अब मेरे सब कुछ यही है। वह जब गाथाएं पढ़ते थे या अपना स्तुति पाठ या भक्ति करते थे, वह तो आज समझ में आता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं, परंतु उस समय मुझे ऐसा लगता था कि जैसे मैंने ये सब चीज़ें कुछ सुनी हैं और ऐसे ही आवाज़ में सुनी हैं। मुझे कहानी सुनने का बड़ा शौक़ रहता था। मैं अपने नाना जी से प्रतिदिन छुट्टी में जब जाता था, उनसे कहानियाँ सुनने के लिए आग्रह करता था, माँ से भी करता था। तो मुझे इन लोगों से धर्म की या महापुरुषों की कहानियाँ ही सुनने मिलती थी। मेरी जिज्ञासी प्रवृत्ति को देखते हुए मेरे नाना जी मुझे हर रोज़ कोई ना कोई ग्रंथ, धर्म ग्रंथ जिनमें प्रथमान योग के चरित्र ग्रंथ हुआ करते थे, मुझे थमा देते थे। और मैंने अपने बचपन में कक्षा तीन से कक्षा छः तक मंदिर में जितने भी उपलब्ध प्रथमान योग के शास्त्र थे उनको पढ़ा, रुचिपूर्वक पढ़ा और उसका प्रभाव और परम पूज्य गुरुवर का प्रभाव ऐसा पड़ा कि मुझे संसार बिल्कुल निस्सार जानने, जान पड़ने लगा। ये संस्कार बने रहे क्योंकि मेरी माँ बहुत धार्मिक महिला थी और उन्होंने मेरी बड़ी बहन और मुझे अपने जीवन को लौकिक और पारलौकिक रूप से उन्नत बनाने हेतु परम पूज्य श्री के चरणों में समर्पित कर दिया था और ये संस्कार गहरी जड़ बनाते रहे और उसी के परिणाम स्वरूप मैंने पहली बार गुरुवर से निवेदन करके कक्षा दस में मैं था, तब आचार्य श्री का गमन सम्मेद शिखर जी के लिए हो रहा था। दमोह में उनका आगमन हुआ, दिसंबर माह था। मैं सुबह सुबह उनके पास पहुंचा, उनके चरणों में श्रीफल अर्पित करके ब्रह्मचर्य व्रत लेने के लिए निवेदन किया। उन्होंने सहज भाव से मुझे स्वीकार करके मेरी भावनाओं को पढ़ के और मुझे यह व्रत प्रदान किया। इसके उपरांत उन्नीस सौ नवासी में एक स्वप्न मुझे आया। उस स्वप्न में मुझे एक साथ तीन सूर्य एक साथ बड़े बाबा के पुराने मंदिर के ऊपर चमकते हुए दिखे। स्वप्न में ही मैंने पूज्य गुरुवर को निवेदन किया कि मुझे ऐसा स्वप्न आया है, तो उन्होंने मुझे अपने पीछे आने का संकेत किया। प्रातः काल जब मेरी नींद खुली, मैंने दोपहर में अवसर पाकर गुरुवर से कुछ कहने का संकेत किया तो उन्होंने बिल्कुल जैसे स्वप्न में ही संकेत किया था वैसे ही पीछे आने का मुझे संकेत किया। बड़े बाबा के पर्वत की तरफ हम उनके साथ गए। एक जिन मंदिर में वह विराजमान हुए और फिर कहने लगे, हाँ अब बताओ क्या कहते हो। मैंने जब उनको ऐसा बताया और उन्होंने स्वयं ही मुझे संकेत करके आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत प्रदान किया।
तदुपरांत उन्नीस सौ बानवे में मुझे चातुर्मास के उपरांत उनकी पुरानी पिच्छिका उन्हीं के द्वारा मैंने पिच्छी मांगी नहीं थी, परंतु उन्होंने कहा मुझे तुम्हें पिच्छिका देने का भाव हुआ है और मुझे अपनी माँ और बहन के साथ में उनकी पुरानी पिच्छिका लेने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मैंने अपना संपूर्ण जीवन गुरुवर के चरणों में उनके आदेश और संकेत के रूप में स्वीकार किया था और उन्हीं की आज्ञानुसार मैं अपना शिक्षा प्राप्त करता रहा और लौकिक शिक्षा के साथ साथ धार्मिक शिक्षा भी मैं यथा समय लेता रहा और आज भी मेरा जीवन उन्हीं के संकेत और उन्हीं के आदेश पर संचालित हो रहा है। बचपन में उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर का चातुर्मास कुंडलपुर में हुआ। उस समय और उसके बाद भी मुझे अपनी माँ के साथ उनके चरण सानिध्य में जाने का अवसर मिलता था। मैं उनको लेखन कार्य में व्यस्त उनको देखता रहता था, परंतु मेरा सौभाग्य कहिए या कोई पूर्वजन्म का पुण्य कहिए कि मुझे घंटों उनके पास बैठने का सौभाग्य मिलता था और मुझे उन्होंने कभी अपना कार्य में व्यवधान नहीं मान के कभी मुझे वहाँ से हटाया नहीं। यह बात वह स्वयं ही जब एक बार उनका चौके में आहार हुआ, पहुंचाया उनको, उनके इस मंदिर तक, उनके स्थानक स्थान तक गया जब मैं, तो उन्होंने स्वयं ही कहा कि जब ये बहुत छोटा था तब से मेरे पास बैठा रहता था, मैंने कभी इसको अपने पास से नहीं हटाया।
आदरणीय भाई साहब, मैं आपसे जानकारी लेना चाहता हूँ, चूँकि आप प्रोफेसर भी रहे हैं, शिक्षण संस्थाओं से जुड़े रहे हैं और कई शिक्षण संस्थाओं में और प्रशासनिक क्षेत्र में भी आपने अपने दायित्वों का निर्वहन किया है। ऐसे में जब आपको एक दायित्व और दिया गया जो वाकई में बहुत उच्च स्तरीय था, कुशल प्रशासनिक अधिकारी तैयार करने का, तो ये इसमें आपकी क्या महती भूमिका रही और ये इस दायित्व को आपके पास ये दायित्व कैसे आया, इस बारे में मैं आपसे थोड़ी सी जानकारी लेना चाहता हूँ।
परम पूज्य गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर महाराज युग दृष्टा हैं। मैं तो कहूँ वो राष्ट्रहित चिंतक भी हैं। वो न सिर्फ आध्यात्मिक गुरु हैं जैन समाज के ही नहीं, वह सभी जैन जैनेतर सभी समाज के लिए उसी तरह से परम आराध्य और पूज्य हैं जिस तरह से जैनों के हैं। उनका चिंतन सिर्फ जैन समाज की उन्नति या उनके उत्कर्ष के लिए नहीं होता। उनका चिंतन हमेशा राष्ट्र की उन्नति की तरफ भी होता है, जो कि समय समय पर उनके चिंतन, उनके प्रवचन, उनके संकेतों के द्वारा प्रकाशित होता है। परम पूज्य गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ने अपने चिंतन से देश के भविष्य को उज्जवल बनाने हेतु, राष्ट्र के नवनिर्माण हेतु उच्च प्रशासनिक सेवाओं में, राज्य की प्रशासनिक सेवाओं में अच्छे संस्कारित और चरित्रवान युवक युवतियाँ अपना योगदान दें, जिससे कि राष्ट्र उत्तरोत्तर उन्नति करते हुए विश्व गुरु के रूप में पुनः प्रतिष्ठित हो। इस भाव से उन्होंने समाज को प्रेरणा की और सागर जबलपुर में उन्नीस सौ तिरानवे में मड़िया जी में भारतवर्षीय दिगंबर जैन प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना समाज के द्वारा कराई, जिसमें उन्नीस सौ तिरानवे से अब तक लगातार सैकड़ों विद्यार्थियों ने अपनी प्रतिभा का उपयोग करके उच्च प्रशासनिक सेवाओं में, राज्य की विभिन्न सेवाओं में उत्तरदायित्वों पर, की परीक्षाओं में चयनित होकर अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन कर रहे हैं। उनकी इस प्रशासनिक संस्थान में न सिर्फ जैन बल्कि जैनेतर विद्यार्थी भी अध्ययनरत हैं। इसी श्रृंखला में भोपाल चातुर्मास के दौरान अनुशासन नाम की संस्था भी भोपाल में इसी तरह का कार्य कर रही है, जिसमें समाज जन का अभूतपूर्व योगदान है। न सिर्फ प्रशासनिक सेवा अपितु न्यायिक सेवा में भी अनेक विद्यार्थी चयनित हुए हैं।
आदरणीय भाई साहब, एक सवाल और मन में बार बार आता है, चूँकि मैं भी उस उम्र के दौर से गुजरा हूँ और मेरी शिक्षा भी बाहर हुई है। आज का युवा कहता है कि जब हम पढ़ाई में पूरा ध्यान लगा देते हैं तो हमसे ये धर्म और धार्मिक जीवन जीना हमारे लिए दुष्कर है। जबकि जब मैं आपके साथ बात करता हूँ, आपके बारे में बात करता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि बराबर सामंजस्य बना हुआ है दोनों जगह। आप जितना पढ़ाई में थे उससे ज़्यादा धर्म में थे, और कभी जब देखूं कि जब धर्म में ज़्यादा थे तो पढ़ाई में उससे ज़्यादा थे, और उस सब के बावजूद भी आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी बहुत अच्छी है। आप इतने बड़े बड़े संस्थानों में आपने अपने आप को स्थापित किया, भारत सरकार या अन्य विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, कई जगह आपको मीडिएशन सेंटर्स, या मैं कहूँ कि लगभग पूरी प्रोफेशनल लाइफ भी आपकी बहुत अच्छी सेटल रही है। तो ऐसे में अपने आप को कैसे धार्मिक जीवन में अंगीकार करते हैं और आज के युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहते हैं कि वो किस तरीके से अपने जीवन में सामंजस्य बैठा लें? एक वो बात नहीं होना चाहिए कि जब वो आपके सामने कहकर ये कहकर चले जाएं कि हमें समय नहीं मिलता या हम ये नहीं कर सकते। कुछ युवाओं के लिए आप क्या नए गाइडलाइंस या मैं कहूँ कि क्या दिशा निर्देश आप उनको देना चाहते हैं?
अभिजीत जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न और समसामयिक दृष्टि से जो उचित भी जान पड़ता है, अच्छा प्रश्न आपने किया। मुझे आज के युवा धर्म को क्रियाकांड या परंपरागत रूप से मानने को ही धर्म मानते हैं, जबकि धर्म कितना सूक्ष्म और इतना बृहद रूप में है जिसकी जिसको परिभाषित विभिन्न रूपों में किया जा सकता है। मैं एक बार की बात बताना चाहता हूँ इसी श्रृंखला में कि मैं जब प्रशासनिक सेवाओं की तैयारी कर रहा था और सभी को उनके संकेतानुसार करवा रहा था, तब मेरे मन में प्रश्न उठता था, मैं धर्म को पूजा पाठ इत्यादि के रूप में मैं भी समझता था। मैंने अपनी शंका गुरुवर से रखी कि धर्म क्या है, तो उन्होंने मुझे कहा, तब वो उस समय कुछ अध्ययन कर रहे थे, ये रामटेक की बात है, तो बोले ड्यूटी। हमने कहा मुझे समझ में नहीं आया। उन्होंने अपना धर्म ग्रंथ बंद करके मेरे तरफ मुखा मुखातिब हुए और कहा कि कर्तव्य का पालन। फिर उन्होंने उसको विस्तार से बताया कि जो जिस कार्य को कर रहा है वह उस कार्य को पूरी ईमानदारी निष्ठा से करे, यह धर्म है। जैसे विद्यार्थी का काम सिर्फ अध्ययन करना है, ये उसका धर्म है। माता पिता का काम बच्चों का पोषण करना और उनको संस्कारित करना। जो जिस कार्य को कर रहा है, सेवा, सर्विस या व्यवसाय, उस कार्य को दक्षतापूर्वक करे, पूरी ईमानदारी और नीतिपूर्वक करे, यह उसका धर्म है। तो उनके सभी संस्कारों को, उनके निर्देशों को पालन करते हुए मैंने विभिन्न क्षेत्रों में अध्ययन करने की रुचि रखी, जो मेरी माँ ने मुझे कभी नहीं रोका। मुझे जब जो अध्ययन करने की इच्छा हुई, उन्होंने सभी प्रकार के मुझे अध्ययन कराए। मैं आज के युवाओं से यही कहना चाहूँगा कि वह अपना ध्यान विद्यार्थी जीवन में अध्ययन के तरफ ही रखें। बाकी की चीज़ें तो समयानुसार मिला करती हैं, यह अध्ययन का समय पुनः वापस नहीं आता, इसलिए उनको अध्ययन को अपना धर्म मान के ही करें। कर्म ही पूजा है, यह वाक्य वह स्मरण रखें और अपने जीवन को उन्नत बनाएं।
धन्यवाद डॉक्टर सत्येंद्र जैन साहब, आपने पुण्योदय विद्यासंघ के आमंत्रण को स्वीकार किया। यह प्रथम भाग पुण्योदय साक्षात्कार का था, जिसमें आपने जाना डॉक्टर सत्येंद्र जैन साहब के व्यक्तिगत जीवन को, उनके प्रोफेशनल लाइफ को और उनके धार्मिक जीवन को। भाग दो में पुण्योदय विद्यासंघ के वरिष्ठ साथी श्री अंकित जैन मित्रा के साथ आप आचार्य श्री के कुछ ऐसे संस्मरण डॉक्टर सत्येंद्र जैन साहब के साथ सुनेंगे जो वाकई में आपने नहीं सुने होंगे, या जिन संस्मरणों को सुनकर आपके अंदर से भी एक बार पुनः वही आवाज़ आएगी कि एक बार हमें पुनः आचार्य श्री के दर्शन करना है, एक बार उन संस्मरणों का साक्षी बनना है। इन सभी के साथ एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।